देखिए x प्लस वाई का होल स्क्वायर क्या होता है, x square minus two x y plus y square. Okay, इसी प्रकार a माइनस बी का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, a square minus two a b plus b square. अब, अब इसको जिस भी फॉर्म में आपको याद रहता है उसमें आप कर सकते हैं। जैसे x और y का होल स्क्वायर याद रहता है तो ये कर दो, और a माइनस बी का होल स्क्वायर अगर याद रहता है तो इसको कर सकते हैं, a square minus two a b plus b square. ठीक है, अब इसका अनुप्रयोग क्या है, जैसे मैं यहाँ एग्जाम्पल के तौर पे आपको एक बताता हूँ। मान लो यहाँ टू एक्स माइनस थ्री वाई का होल स्क्वायर है, आपके सामने एक क्वेश्चन आ गया कि दो एक्स माइनस तीन वाई का होल स्क्वायर, इसको खोलिए। तो आपको सर्वसमिका का उपयोग करके कैसे खोलना है इसको, देखिए यहाँ से तुलना करना है। ये x के रूप में जब भी सवाल आता है x और y के रूप में, तो आप इस फॉर्म में याद रख सकते हैं a और b के रूप में, ताकि इसको हम a मान लेंगे और इस पूरे को b मान लेंगे, राइट। अब जहाँ जहाँ a आएगा वहाँ तो मैं दो एक्स लिखूंगा और जहाँ b आएगा वहाँ मैं लिखूंगा तीन वाई। तो इस फॉर्म में आपको इसको विस्तारित करना है, तो मैं इसको खोल के बता देता हूँ आपको। ए स्क्वायर यानी कि दो एक्स का स्क्वायर, तो यहाँ लिखेंगे दो एक्स का स्क्वायर, राइट। फिर माइनस टू ए बी लिखना है, तो टू फॉर्मूले का आ गया, और ए, ए क्या है हमारे पास दो एक्स। इसी प्रकार बी क्या है तीन वाई, तो यहाँ आ जाएगा तीन वाई प्लस बी स्क्वायर, यानी बी कितना है हमारे पास तीन वाई, तो यहाँ आ जाएगा तीन वाई का होल स्क्वायर। अब इसको खोलेंगे तो क्या स्थिति आ जाएगी, देखिए दो एक्स का होल स्क्वायर है तो क्या होगा दो एक्स इंटू दो एक्स यानी चार एक्स स्क्वायर, फिर माइनस दो इंटू दो कितने हो गए चार, और चार का गुणा तीन से करेंगे तो बारह, यानी संख्या संख्या का गुणा करना है, दो इंटू दो चार, चार इंटू तीन बारह, तो बारह और x का गुणा y से होगा तो x और y, फिर प्लस तीन वाई का जब होल स्क्वायर खोलेंगे तो क्या आ जाएगा तीन इंटू तीन यानी नौ, और y का गुणा y से करेंगे तो वाई स्क्वायर। तो इसका जो आंसर है वो ये आ जाएगा चार एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स वाई प्लस नौ वाई स्क्वायर। अब कोई भी आपके सामने क्वेश्चन आता है, अगर माइनस लगा हुआ है तो इस फॉर्मूले से आप इसको इजीली खोल सकते हैं।